हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप लोग? आपके अपने परिवार पीएम टेक साइंस में आप सभी का स्वागत है। आज का हमारा टॉपिक 23/11/2023 को BARC का एग्ज़ाम हुआ था, जिसका हम PAPER ANALYSIS करेंगे, जिसमें से कुछ क्वेश्चन हमको मिला है, उस क्वेश्चन के बारे में हम बताएंगे। ठीक है, तो आइए हम लोग स्टार्ट करते हैं। और स्टार्ट करने से पहले यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो आइए हम लोग स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर पेपर में बहुत ही इजी क्वेश्चन आया है, ठीक है, अगर आप बेसिक चीज़ पढ़े हैं तो पेपर निकल जाएगा। यहाँ पर दिया है कि ट्रांसफार्मर का कोर किसका बना होता है, यह आया था। ऑप्शन जो भी हो, क्वेश्चन ही पता चला है, ऑप्शन तो कोई बता नहीं सकता है। तो ट्रांसफार्मर का कोर किसका बना होता है? तो ट्रांसफार्मर का कोर हाई सिलिकॉन स्टील, किसका बना होता है? हाई सिलिकॉन स्टील का, हाई सिलिकॉन स्टील का बना होता है। और इसमें 2 से 3% क्या मिलाया जाता है? सिलिकॉन। 2 से 3% सिलिकॉन मिलाया जाता है। ज़्यादा सिलिकॉन मिलाने पर कोर की जो यांत्रिक शक्ति है वो खराब हो जाती है। ठीक है, दूसरा दिया है कि अधिकतम ये चालकता है, सॉरी ये गलत हो गया है, अधिकतम चालकता किसकी होती है? तो अधिकतम चालकता जो होती है आपकी होती है चांदी की। ठीक है, सिल्वर की सबसे अधिकतम चालकता होती है। इसे सुपर कंडक्टर के नाम से जानते हैं, इसे सर्वोत्तम चालक भी कहा जाता है। सबसे अधिकतम चालकता किसकी होती है? चांदी की। सोना नहीं लगाना है, ठीक है, सोना गलत हो जाएगा। अल्टरनेटर की फील्ड वाइंडिंग में कौन सी सप्लाई दी जाती है? देखिए अल्टरनेटर यानी आपका इसको हिंदी में प्रत्यावर्तक होता है, ठीक है, ये इंग्लिश शब्द है। यह क्या करता है कि यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है, यानी प्रत्यावर्ती धारा एसी को ये बनाता है। फील्ड वाइंडिंग में कौन सी सप्लाई दी जाती है? तो फील्ड वाइंडिंग में डीसी सप्लाई दी जाती है। फील्ड वाइंडिंग में कौन सी सप्लाई दी जाती है? डीसी। क्यों? क्योंकि डीसी सप्लाई दी जाती है पोल को बनाने के लिए, पोल बनाने के लिए, पोल यानी एन और एस। पोल डिटेल में आपको मिल जाएगा, हमने वीडियो में बताया है, ठीक है। तो ये आपका डीसी सप्लाई के लिए डीसी सप्लाई दी जाती है उसको फील्ड वाइंडिंग को, ठीक है। इसके अल्टरनेटर के लिए आप जब सूत्र लिखते हैं तो एन एस बराबर एक सौ बीस एफ बाई पी, ये आपका होता है मोटर के लिए। और अल्टरनेटर ये आपका मतलब सिंक्रोनस मोटर के लिए होता है। जब अल्टरनेटर के लिए निकालते हैं तो अल्टरनेटर के लिए आवृत्ति से कहा जाता है तो एन एस गुणे पी अपान में कितना हो जाता है? 120। ये आपका होता है अल्टरनेटर के लिए सूत्र होता है।
नेक्स्ट दिया है आपका, आया है कि एस एफ सिक्स गैस कैसा होता है। आपने S F six circuit breaker का भी नाम सुना होगा। यहाँ पर एस एफ सिक्स गैस कैसा व्यवहार करता है, तो इंसुलेटर का कैसा व्यवहार करता है, कुचालक की तरह व्यवहार करता है। ठीक है, एस एफ सिक्स कुचालक की तरह व्यवहार करता है। दिया है कि थ्री फेज सप्लाई में फेज डिफरेंस कितना होता है। थ्री फेज, अ, सप्लाई में फेज डिफरेंस कितना होता है, तो थ्री फेज सप्लाई में फेज डिफरेंस जो आपका होता है वो कितना होता है, 120 डिग्री, 120 डिग्री होता है। ठीक है, कितना होता है, 120 डिग्री। ये आपका स्टार कनेक्शन है, star connection. Next, skin effect किस पर निर्भर करता है, तो देखिए स्किन इफेक्ट जो होता है ये आपके आवृत्ति पर निर्भर करता है। किस पर निर्भर करता है, आवृत्ति पर, फ्रीक्वेंसी पर निर्भर करता है। दूसरा चीज कि यहाँ पर अगर मान लीजिए कि कह दे कि डीसी में स्किन इफेक्ट होता है तो नहीं, क्योंकि डीसी में आवृत्ति जीरो होता है और जीरो मान रखेंगे तो जीरो हो जाएगा, स्किन इफेक्ट डीसी में नहीं होता। दूसरा चीज कि देखिए कंडक्टर जो होता है ट्रांसमिशन लाइन में, उसमें क्या होता है कि अगर कंडक्टर की क्रॉस सेक्शन, क्रॉस सेक्शनल एरिया अगर बढ़ता है तब भी स्किन इफेक्ट का मान बढ़ेगा, तभी भी स्किन इफेक्ट का मान बढ़ेगा, क्योंकि आप एरिया बढ़ाएँगे तो इसका जो क्रॉस सेक्शनल एरिया के वजह से कंडक्टर की परिधि यानी सतह क्या होगा, ज़्यादा, तो इसलिए स्किन इफेक्ट का मान बढ़ जाएगा। इसीलिए हम लोग बंडल कंडक्टर के रूप में आप लोग देखे होंगे ट्रांसमिशन लाइन को पतला यानी उसी कंडक्टर को डिवाइड करके देखे होंगे बंडल कंडक्टर के रूप में हम लोग सप्लाई संचरित की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है कि एक बटा पाँच ओम के प्रतिरोधक को किस क्रम में जोड़े की प्रतिरोध का मान कम हो जाए। सुनिए, जब आप प्रतिरोध को श्रेणी क्रम में जोड़ते हैं तो प्रतिरोध जो होता है मतलब तुल्य प्रतिरोध का जो मान आएगा वो ज़्यादा आएगा। ठीक है, यहाँ पर फार्मूला होता है आर टी बराबर R one plus R two plus R three. और जब उसको हम लोग समांतर में जोड़ेंगे, समांतर में जोड़ा जाता है तो ये होता है एक बटा आर टी बराबर एक बटा में आर वन प्लस एक बटा में आर टू प्लस, और यहाँ पर क्या होता है कि देखिए श्रेणी में जोड़ेंगे तो इसका तुल्य प्रतिरोध का मान ज़्यादा आएगा और समांतर में जोड़ेंगे तो प्रतिरोध का मान कम होता है। समांतर में जोड़ने पर तुल्य प्रतिरोध का मान क्या होगा, कम होगा, तो इसको हम समांतर में जोड़ा जाएगा। अब पता नहीं ऑप्शन क्या दिया है, ठीक है, लेकिन आप इसीलिए हम दोनों बता दिए हैं। अब जो भी होगा आप लोग समझ लीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा बेसिक चीज़ों पर ध्यान दीजिए।
नेक्स्ट यहाँ पर दिया कि अर्थिंग के गुण क्या है, क्या होते हैं, अर्थिंग के क्या गुण होते हैं, तो अर्थिंग के गुण जो होते हैं वो शॉर्ट सर्किट या कोई लीकेज करंट है तो उसको ग्राउंड कर दिया जाता है। कोई आदमी मान लीजिए है, स्वस्थ मनुष्य का प्रतिरोध होता है एक हज़ार ओम, ठीक है। कोई संपर्क में आने से, जैसे आप लोग थ्री पिन सॉकेट में भी देखेंगे मोटा पिन, ये आपका अर्थिंग करने के लिए ही होता है, ठीक है। या कोई भी लीकेज करंट है तो वो ग्राउंड हो जाएगा। यहाँ पर दिया है, इस पर एक न्यूमेरिकल आया है, ठीक है, लेकिन न्यूमेरिकल हमको स्पष्ट नहीं हो पाया कि क्या पूछा है, लेकिन यहाँ से जो यूनिटों की संख्या से रिलेटेड जो है हम आपको बता दे रहे हैं। देखिए यहाँ पर यूनिटों की संख्या क्या होती है, तो यूनिटों की जो संख्या होती है, नंबर ऑफ यूनिट, यूनिटों की संख्या जो होती है वाट गुणे घंटा गुणे दिन बटा में कितना, एक हजार। अब यहाँ पर जितना यूनिट आपका आएगा और इसमें टोटल खर्च निकालने के लिए ही ऐसे संबंधित आते हैं। जैसे मान लीजिए कि दिया होगा ना कि एक यूनिट, एक यूनिट को, एक यूनिट बिजली का खर्च जो है मान लीजिए कि तीन रुपया दिया हो, ठीक है, और आपसे पूछेगा कि तीस वाट का इतना फैन चल रहा है, दस घंटे तक चलता है, तीस दिनों तक चलता है, तो आप उसका बताइए कि एक महीने मतलब टोटल कितना खर्च आएगा। तो जो आप यूनिट निकालेंगे, मान लीजिए इसका यूनिट आ गया डेढ़ सौ, हमने निकाला, सॉल्व किया, डेढ़ सौ यूनिट आ गया, तो डेढ़ सौ में इस तीन रुपये का आप गुणा करेंगे तो जितना आएगा वही इसका, वही उसका टोटल खर्च होगा। अब ये क्वेश्चन क्या पूछा था ये हमको नहीं पता है, इससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन आया था, ये पता है कि यूनिटों की संख्या के आधार पर कोई क्वेश्चन था तो हमने बता दिया, ठीक है। तो नंबर ऑफ यूनिट वाट गुणे घंटा गुणे दिन बटा में क्या होता है, एक हजार। पावर का मात्रक होता है, पावर का मात्रक क्या होता है, वाट। शक्ति का मात्रक क्या होता है, वाट। फार्मूला क्या होता है, पी बराबर V I, I square R, V square upon R और डब्ल्यू बाई टी, ये सब पावर के क्या होते हैं, फार्मूला होता है। नेक्स्ट आपका है, ये बिल्कुल इजी क्वेश्चन है। देखिए दिया है कि 50 वाट की, 50 वाट तथा 30 वाट के दो बल्ब श्रेणी में जुड़े हैं। देखिए यहाँ पर मान लीजिए कि ये आपका एक बल्ब है और दूसरा बल्ब ये है और इसको श्रेणी क्रम में जोड़ा गया, ठीक है, सीरीज में हमने जोड़ दिया। इससे एक एम्पियर की धारा प्रवाहित होती है। कितने एम्पियर की, एक एम्पियर की। ये कितने वाट का है, 50 वाट का। ये है 50 वाट और ये आपका दूसरा जो बल्ब है ये कितना वाट का है, तीस वाट। कह रहा है कि एक एम्पियर की धारा प्रवाहित होती है, तो बताइए कि 30 वाट में, 30 वाट में कितने, कितनी धारा प्रवाहित होगी, ठीक है। देखिए इससे हम रिलेटेड एक और पॉइंट बताते हैं। यहां से देखिए श्रेणी क्रम में क्या होता है, सीरीज कनेक्शन में, सीरीज करंट में करंट समान होता है। क्या होता है, करंट समान होता है। और पैरेलल में आपका क्या होता है, पैरेलल में करंट जो होगा वो होता है आपका असमान, ठीक है। करंट का इसमें बंटवारा होता है और करंट इसमें बंटवारा नहीं होता। तो यहाँ पर जो करंट 50 वाट से होकर के जाएगी वही करंट आपको किससे होकर के जाएगी, 30 एम्पियर, 30 वाट के बल्ब से भी होकर के जाएगी। दूसरा चीज अब हम बता रहे हैं, अगली मान लीजिए कि अगर इसमें ये पूछ देता कि बताइए कि तीस तीस वाट के बल्ब के अक्रॉस कितना वोल्टेज ड्रॉप हो रहा है। तो देखिए सीरीज क्रम में क्या होता है, सीरीज क्रम में कि यहाँ पर सीरीज क्रम में वोल्टेज का बंटवारा होता है। वोल्टेज क्या होता है, असमान, और इसमें वोल्टेज क्या होता है, समान, इसमें वोल्टेज होता है समान। तो यहाँ से जब आप मान लीजिए इसके क्रॉस वोल्टेज निकालेंगे तो P बराबर क्या होता है, वी आई। P का मान आपको दिया है 30 और V का मान निकालना है, I का मान कितना है एक, एक एम्पियर, डिवाइड करेंगे कितना हो जाएगा 30 वोल्ट। दूसरा चीज, यदि मान लीजिए प्रतिरोध प्रतिरोध होता वहां पर तो I बराबर I R से वोल्टेज ड्रॉप निकाल सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ट्रांसफार्मर में आयरन लॉस, यहाँ दिया है कि आयरन लॉस, आयरन लॉस दिया है 100 वाट, कह रहे कि 50% लोड पर, ठीक है, ये हो सकता है यहाँ पर फुल लोड दिया हो, यहाँ पर कह रहे कि 50% लोड पर आयरन लॉस कितना होता है। तो सुनिए, आयरन लॉस जो होता है आपका लोड पर, आयरन लॉस लोड पर निर्भर नहीं करता है, आयरन लॉस लोड पर निर्भर नहीं करता है। लोड रहेगा या नहीं रहेगा, कितना होगा वो भी, सॉरी कितना होगा 100 वाट। दूसरा चीज, लोड पर क्या निर्भर करता है, तो आपका कॉपर लॉस, कॉपर लॉस जो होता है, कॉपर लॉस यानी ताम्र जो हानि होती है, यह लोड पर निर्भर करती है, क्योंकि लोड बढ़ने पर करंट का मान बढ़ता है और करंट बढ़ेगा तो कॉपर लॉसेस क्या होंगे, बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, पावर फैक्टर का सूत्र होता है, पावर फैक्टर का सूत्र होता है, तो देखिए पावर फैक्टर शक्ति गुणक, पावर फैक्टर का होता है कास फाई, फेज एंगल के कोसाइन को कास फाई कहते हैं, और प्रतिबाधा त्रिभुज से जब निकाला जाता है इसका सूत्र तो कास फाई बराबर क्या होता है, आर बाई जेड। एक सूत्र आपका ये भी होता है, ठीक है। नेक्स्ट दिया है इंडस्ट्रियल लोड का पावर फैक्टर होता है, तो जो इंडस्ट्रियल लोड होता है वो इंडक्टिव लोड की तरह होता है, इंडक्टिव लोड की तरह, और इंडक्टिव में क्या होता है, लैगिंग, लैगिंग पावर फैक्टर होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, रेजोनेंस की स्थिति में प्रेरक को दोगुना किया जाए तो संधारित्र पर क्या प्रभाव पड़ेगा। देखिए रेजोनेंस का मतलब होता है अनुनाद, रेजोनेंस सर्किट यानी अनुनाद परिपथ के लिए शर्त होता है R L C series circuit में प्रतिबाधा बराबर होता है जेड बराबर R square XL minus XC का स्क्वायर। अब यहाँ पर अनुनाद के लिए होता है कि एक्सएल बराबर एक्सी, मतलब इंडक्टिव रिएक्टेंस कैपेसिटिव रिएक्टेंस के बराबर होगा तो परिपथ अनुनादित होगा। यहाँ पर एक्सएल बराबर आप जानते हैं कि टू पाई एफ एल होता है और यहाँ पर एक्सी बराबर होता है टू पाई एफ सी। तो क्या हम यहाँ से देखिए संधारित्र के बारे में पूछ रहा है, तो संधारित्र का यदि मान हम निकालते हैं, इसको लेके इधर चले जाएं, इसको लेके यहाँ पे आ जाए, तो हो जाएगा टू पाई एफ सी बराबर एक बटा में क्या हो जाएगा टू पाई एफ एल। कह रहा है कि ये प्रेरक को दोगुना कीजिए, प्रेरक यानी एल, मात्रक क्या होता है हेनरी, प्रेरक को दोगुना कीजिए, तो जब आप इसको दोगुना करेंगे तो सी का मान क्या हो जाएगा आधा, सी का मान क्या होगा हाफ होगा। क्यों? क्योंकि कैपेसिटर जो होता है वह इसके व्युत्क्रम होता है और इंडक्टर प्रेरक जो होता है ये समानुपाती होते हैं, ठीक है, फ्रिक्वेंसी के समानुपाती या फ्रिक्वेंसी के क्या होता है व्युत्क्रमानुपाती। खैर यहाँ पर आवृत्ति से कोई लेना देना नहीं है, लेकिन वो पूछ सकता है कि बताइए कि इंडक्टिव रिएक्टेंस या कैपेसिटिव रिएक्टेंस में कौन फ्रिक्वेंसी के व्युत्क्रमानुपाती होता है, ठीक है। अभी तक यही क्वेश्चन था, इससे रिलेटेड जो भी आप कमेंट करके बताएं, यदि आप पेपर दे करके आए हो कौन सा क्वेश्चन आया है तो कमेंट करके जरूर बताएं। जिस टॉपिक पर अगर आपको समस्या है कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए और बताइए कि किस टॉपिक पर आपको समस्या है, ठीक है। थैंक्स, और फिर अगले वीडियो।